नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी अर्थात 2024 का mithun का राशिफल कैसा होगा, क्या-क्या विशेषताएं होंगी, क्या-क्या परेशानियां आएंगी, कैसे-कैसे हम उनसे बच सकते हैं। और mithun rashi के अंदर ये जन्म की राशि होनी चाहिए। आपका नाम कुछ भी अक्षर के ऊपर हो सकता है, लेकिन जन्म पत्री में जो राशि निकलती है ये उसके ऊपर आधारित है। तो आपका अगर क अक्षर है, की, कु, घ, ड़, छ, के, को, ह, ये अक्षर अगर आपके हैं तो आपकी mithun rashi है। और mithun rashi के इस समय पर भाग्य में नवम स्थान के ऊपर शनि विद्यमान है। भाग्य की वृद्धि होगी, प्रमोशन हो सकता है, तरक्की होगी और इसके साथ साथ कोई भावी भविष्य के लिए जो है अच्छी योजनाएं बनेंगी जो साकार होंगी। बड़ी लंबी चौड़ी यात्राएं आप करेंगे, उनके अंदर आपको जो है लाभ होगा। लेकिन ये शनि यहाँ से बैठ कर के और भाइयों से और मित्रों से अनबन पैदा करता है, तो उसकी सावधानी बरतने का आपको जो है विशेष प्रयास रखना चाहिए। शत्रु समाप्त होंगे, ऋण समाप्त होंगे, रोग समाप्त होंगे, ये जो है शनि की विशेषता रहेगी। राहु आपके दसम स्थान में है, तो आपका जो भी कारोबार है, नौकरी व्यवसाय है, उसमें कुछ उथल-पुथल थोड़ी बहुत हो सकती है, लेकिन राहु का दान शांति करके और आप लाभ उठा सकते हैं। प्रॉपर्टी का भी कुछ विवाद आपको जो है झेलना पड़ सकता है। माता का स्वास्थ्य जो है वो थोड़ा गिर सकता है। तो इसी के साथ अब बृहस्पति आपके लाभ स्थान में विद्यमान है, जो 25 अप्रैल तक चलेगा। अगर आप अभी तक अविवाहित हैं तो विवाह का योग बन सकता है। पढ़ने वालों के लिए विशेष लाभ का योग है। पढ़ाई में मन लगेगा, रिजल्ट अच्छा आएगा। और इसके साथ साथ अगर कोई कंपटीशन वाले हैं तो उनको भी इसके अंदर लाभ होगा। किसी का इंटरव्यू है तो उनको भी जो है लाभ होगा और कहीं भी नौकरी के अंदर नियुक्ति आपको प्राप्त होगी। ये बृहस्पति आपके लिए जो है मई के महीने के अंदर ये फिर चेंज हो जाएंगे। तो मई के महीने में, अप्रैल में, 25 अप्रैल के बाद ही ये चेंज होंगे, द्वादश स्थान में चले जाएंगे। धार्मिक खर्चे होंगे, कोई भी मांगलिक कार्यों में खर्चा होगा, लेकिन उस खर्चों को आप रोक भी नहीं पाएंगे। तो ये स्थिति बृहस्पति की आपकी बनेगी और ये वर्षांत तक रहेगी। तो बृहस्पति कोई नुकसान नहीं करवाता, लेकिन मांगलिक कार्यों के अंदर, हमारे घर के अंदर वृद्धि के कार्यों के अंदर खर्च ये करवाएंगे। इसके साथ ही कोई प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त भी आप जो है कर सकते हैं।
और आपका स्वास्थ्य ठीक बना रहेगा। बाकी अब मैं आपको मासिक फलादेश जो है वो बताने का प्रयास कर रहा हूँ। जनवरी के महीने में धन उपार्जन के साधनों के अंदर आपकी वृद्धि होगी और वाणी एवं गलत कार्यों पर आपको नियंत्रण रखना होगा, वरना वाणी के द्वारा, अपने शारीरिक किसी क्रिया के द्वारा आप कोई ना कोई जो है गलत कार्य कर सकते हैं, तो उसके ऊपर नियंत्रण बनाना आपका काम है। स्वास्थ्य थोड़ा सा खराब चल सकता है। दाम्पत्य सुख उपभोग के जो है साधन आपको सुलभ होंगे। फरवरी के महीने के अंदर नया व्यावसायिक सामंजस्य स्थापित होगा और सामाजिक तौर पर आप उतार चढ़ाव से आपको गुजरना पड़ेगा। आलस्य प्रमाद ये उन्नति के अंदर बाधक हैं, इसलिए जो है आलस्य और प्रमाद ना करें। और आपको इसके अलावा शत्रु षड्यंत्र की रचना में संलग्न जो है शत्रु आपके प्रति षड्यंत्र करने में जो है लगा रहेगा। मार्च के महीने में व्यवसाय में वृद्धि होगी, सुखदायक रहेगी और नए उद्योग धंधे का विचार बनेगा। आत्मविश्वास के अंदर अप्रत्याशित वृद्धि होगी और परिजनों का सहयोग आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होगा। अप्रैल आपकी शारीरिक सहयोग की आशा जो है व्यर्थ रहेगी, अर्थात शरीर भी थोड़ा सा अस्वस्थ हो सकता है और सरकारी सहयोग की आशा भी आपको जो है नहीं करनी चाहिए। नौकरी में स्थानांतरण का योग बनेगा, नया समझौता हो सकता है। साहित्य संगीत के अंदर मन जो है आपका लगा रहेगा। मई के महीने में कार्य की व्यस्तता अधिक रहेगी, व्यापार में लाभ होगा और वायु और उदर विकार ये आपको हो सकते हैं। अभद्र व्यवहार से बचें। पुराने परिचित से जो है मिलन आपको सुखद होगा, सुख देने वाला होगा, अर्थात उसके अंदर आपको जो है लाभ होगा। जून सामाजिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, लंबी यात्रा से क्षोभ होगा, पारितोषिक मिलने से खुशी होगी और आवश्यक कामों के अंदर कोताही ना बरतें, आलस्य प्रमाद ना बरतें। जुलाई के महीने में नए व्यक्ति से लाभ मिलेगा। चल अचल संपत्ति के अंदर आपके बढ़ोतरी होगी। व्यापार में जोखिम उठाने से बचें, रिस्क ना लें। स्वास्थ्य चिंता का जो है कारण बनेगा। अगस्त के महीने में शारीरिक और व्यावसायिक व्यापारिक परेशानियां बढ़ सकती हैं। कठिन परीक्षा का समय है। देश विदेश से समाचार मिलेगा। शत्रु की गतिविधियों से सचेत रहें। सितंबर के महीने के अंदर तरक्की मिलने से मन प्रसन्न होगा। परिवार के अंदर मनोमालिन्य परेशान कर सकता है। जमीन जायदाद खरीद फरोख्त का विचार पूरा होगा। दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। अक्टूबर के महीने में जोड़ तोड़ से काम में सफलता मिलेगी। राज समाज में प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। समस्याओं के समाधान आपको मिलेंगे। कामनाओं में तत्परता से भाग्य का सितारा चमकेगा। और नवंबर के महीने में हर्ष उल्लास के साथ में क्षणिक विवाद संभव है। कई यो, नई योजनाओं में आपको सहयोग मिलेगा। देवदर्शन हेतु मित्रों के संग यात्रा का विचार बनेगा। महिलाओं को मनपसंद वस्तु जो है इस महीने के अंदर प्राप्त होंगी। दिसंबर के महीने में कारोबार में उन्नति का शुभ संयोग है। राज समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी और मिथ्या विवाद झगड़ा भी संभव है, उससे आपको बचना होगा। भजन पूजन से शांति आपको मिलेगी। महिलाओं का समय खरीदारी के अंदर जो है व्यतीत होगा। ये वर्ष भर का निचोड़ हमने देने का प्रयास किया है। बाकी और जानकारियों के लिए इन नंबरों के ऊपर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी आपकी समस्या है वो सामने रखें और उसका इससे जो है आप निजात प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.